कोचिंग सेंटर है वो अच्छा वहाँ।
jehanabad में अहले सुबह ऐसा कोलाहल मचा कि जिसने भी सुना उसके कदम ठिठक गए। परिवार वालों का रोना किसी को बर्दाश्त नहीं हो रहा था। परिवार की पीड़ा देख लोग आक्रोशित हुए जा रहे थे। बताते हैं आपको क्या है पूरा मामला। दरअसल जहानाबाद के प्रसिद्ध SriRamHotel के संचालक AbhiramSharma को अज्ञात अपराधियों द्वारा गोली मार दी गई। बताया जा रहा है कि बाइक सवार दो अपराधी आए और SriRamHotel के संचालक AbhiramSharma की गोली मारकर हत्या कर दी और मौके से फरार हो गए। घटना कनौदी में घटी। घटना की जानकारी मिलते ही सुबह सुबह ही शहर में अफरा तफरी मच गई। शहर के एक प्रतिष्ठित व्यवसायी के साथ होने वाली इस तरह की घटना से लोगों में आक्रोश व्याप्त हो गया। बड़ी संख्या में लोग पीड़ित परिवार को सांत्वना देने पहुंचे। मामले की जानकारी भी ठीक से नहीं थी। सभी एक दूसरे से पूछ रहे थे और ऐसे में सड़क पर लोगों का हुजूम जमा हो गया। वहीं AbhiramSharma के घर की महिलाएं रो रो कर उनका बुरा हाल था। महिलाएं गश खाकर गिर रही थीं। लोग उन्हें संभाल रहे थे, पर इस विपदा से कैसे कोई निपटे ये किसी को समझ में नहीं आ रहा था। गोली लगने के बाद AbhiramSharma को आनन फानन में अस्पताल भी लेकर जाया गया, लेकिन वहां जानकारी मिली कि उन्हें मृत घोषित कर दिया गया है। शहर के प्रतिष्ठित व्यवसायी के साथ इस तरह की वारदात से माहौल गमगीन हो गया। लोगों में आक्रोश है, सभी सन्न हैं कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि इन्हें गोली मार दी गई। परिवार की व्यथा देख लोगों का दिल दहल जा रहा है, कलेजा मुंह को आ जा रहा है और पुलिस से यही मांग की जा रही है कि जल्द से जल्द अपराधियों को पकड़ा जाए। Jehanabad News के लिए शुरुआती जानकारी वीरभद्र सिन्हा उर्फ गप्पू की ओर से मुहैया कराई गई है। आगे भी आपको इस हत्याकांड की वारदात से जुड़ी हर जानकारी उपलब्ध कराते रहेंगे। Jehanabad News को सब्सक्राइब करना न भूलें, बेल आइकॉन जरूर दबाएं ताकि खबर सबसे पहले आप तक पहुंचे।